दोस्तों नमस्कार, कर्नल Ajay CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 4 अप्रैल सन 2023 सर्वप्रथम महावीर जयंती के शुभ और पावन अवसर पर आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ एवं बधाई। महावीर का संदेश जियो और जीने दो और अहिंसा परमो धर्म ये पूरे विश्व के अंदर फैले, ऐसी हमारी भावना है। दोस्तों आज के एपिसोड में हम सरसों के ऊपर बात करेंगे, खाद्य तेलों पर बात करेंगे। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों आपको याद होगा 12 मार्च सन 2023 ऑल इंडिया तेल तिलहन ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस जयपुर में यानी पिंक सिटी में हमने सबसे पहले 12 मार्च को सरसों में तेज़ी की बात कही थी, जो कि अक्षत सत्य साबित हुई। जबकि लगभग सभी वक्ता, विशेषज्ञ और मिलर्स सरसों के अंदर ज़बरदस्त मंदी की धारणा धार रहे थे। उस वक्त हमने ये कहा था कि सरसों में तेज़ी रोक सको तो रोक लो। सुनिए उस छोटी सी झलकी।
आप और हम सब यहीं कहीं मिलेंगे। चेहरा याद रखो, आवाज याद रखो। और अजय एस्ट्रोमनी गुरु का पिछले बार बात भी बिल्कुल सही बात थी, इस बार उम्मीद करता हूं, प्रभु से प्रार्थना करता हूं सब इसमें कमाएँ, यही मेरी प्रभु से प्रार्थना है। धन्यवाद, जय हिंद।
जय हो। अजय जी ने कुछ हिम्मत बनाई भाई, कुछ जान, अजय जी ने कुछ जान बनाई अपन लोगों की, धन्यवाद। मोहन बंसल जी भरतपुर से।
दोस्तों 12 मार्च सन 2023 के बाद आज 4 अप्रैल तक सरसों के अंदर पाँच सौ रुपये से अधिक तेजी आ गई है और साथ साथ खाद्य तेलों में palm oil और सोया तेल में भी शानदार तेजी दर्ज हुई है। हमारा एक और अनुमान सत्य साबित हुआ। दोस्तों अब एक बड़ा प्रश्न ये है कि ये दस, लगभग 10% की तेजी का असर अब आगे कितना पड़ेगा? क्या तेजी और जारी रहेगी या फिर होगी बड़ी मंदी? इसकी विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कीजिए। दोस्तों याद रखिएगा कि तेजी के टाइम, तेजी आने के बाद सब लोग तेजी की बात करते हैं। देख लीजिए लगभग सभी मार्केट विशेषज्ञ अब सरसों में तेजी की बात कर रहे हैं, पाम में तेजी की बात कर रहे हैं, लेकिन मार्च के प्रथम सप्ताह से पहले या मार्च में कोई भी आगे बढ़कर तेजी की बात नहीं कर रहा था। और अक्सर ये होता है कि तेजी में माल जो मुनाफा नहीं वसूल करता है, तेजी आने पर भी फल नहीं मिल सकता है, तो फिर बाद में वो परेशान होता है। क्या आगे आने वाले समय में होगी सरसों या palm oil या सोयाबीन में तेजी, या फिर अब मुनाफा वसूल करने का समय का समय है? विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। दोस्तों तेल तिलों की मांग बढ़ने से घरेलू बाजार में सोमवार को भी यानी कल तीसरे दिवस लगातार सरसों ने तेजी देखी गई। जयपुर में जो कि राजस्थान की राजधानी है, कंडीशन सरसों के भाव चौंसठ रुपये तेज होकर पाँच हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये से ऊपर हो गए हैं और सरसों की दैनिक आवक लगभग साढ़े चार लाख बोरियों के पर बताई जा रही है। दोस्तों इंपोर्टेड एडिबल ऑयल, पाम तेल और सोयाबीन ने भी शानदार तेजी सरसों सोया तेल के अंदर अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में दर्ज हो गई है और इससे भारतीय बाजारों में भी असर पड़ा। दोस्तों, ये सब तेजी मौसम के ऊपर भी निर्भर रही, क्योंकि पिछले लगभग 10-12 दिन के अंदर बहुत तेज़ बरसात, ओलावृष्टि से फसलों के नुकसान के समाचार हैं। दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण बात यह रही कि मार्च महीने में देश भर में उत्पादक मंडियों में लगभग 16 लाख टन सरसों की आवक के समाचार हैं, जिसमें से 16 लाख में से 11 लाख टन की तो क्रशिंग हुई है, अर्थात पहली अप्रैल को किसानों के पास लगभग पिचानवे लाख सरसों, पचानवे लाख टन सरसों का <coughs> पचानवे लाख टन सरसों का स्टॉक होने की उम्मीद लगाई जा रही है, क्योंकि अलग-अलग एजेंसियों को माने तो लगभग 112 से 113 लाख टन सरसों का उत्पादन और कैरी फॉरवर्ड स्टॉक, इन सब को देखते हुए लगभग एक 120 लाख टन सरसों का स्टॉक होना चाहिए। और जो आवक को देखें तो अब लगभग पचानवे लाख टन सरसों व्यापारी या मिल या किसानों के पास हो सकता है। पचानवे से एक से 101 लाख टन सरसों का बकाया स्टॉक हो सकता है। अब महत्वपूर्ण यह है कि ये लगभग 100 लाख टन सरसों का जो बकाया स्टॉक है वो क्या हमारी खपत को पूरा करेगा? आने वाले समय में क्या इसमें और तेज़ी आएगी? ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों याद रखिएगा, आने वाले लगभग एक महीने में एक निर्णायक मोड़ साबित होगा। लेकिन याद रखिएगा, हमने गवार सीड के ऊपर भी आपको जब गवार सीड चौंसठ, चौवालीस, पैंतालीस सौ रुपये के आसपास चल रहा था तब हमने खरीदने की बात कही थी और छियासठ सौ रुपये के ऊपर जब आया एक ही महीने में लगभग तीस प्रतिशत चढ़ने के बाद, उस पर सब लोग सात हज़ार और बहत्तर सौ की बात कर रहे थे, हमने कहा हम सहमत नहीं हैं और उसके बाद वो पैंसठ छियासठ सौ का भाव घट के पुनः तिरपन सौ पे आया। तो दोस्तों उसके बाद फिर गवार बढ़ा। तो महत्वपूर्ण ये रहता है कि क्या टाइम पे आप मुनाफा वसूल कर रहे हैं या फिर आप मुनाफा नहीं वसूल कर रहे हैं, ये एक बड़ा प्रश्न है। तो मिलर्स के लिए, स्टॉकिस्ट के लिए, रीपैकेजिंग वालों के लिए ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जिसका उत्तर हमने अपने सभी क्लाइंटों को दे दिया है। आप ध्यान देखें। इसके अतिरिक्त यदि आपने ध्यान दिया हो तो लगभग 10 दिन पहले हमने कॉटन के ऊपर तेजी की बात कही थी। याद रखिए, कपास एक सबसे महत्वपूर्ण commodities में से एक है। सारा देश, पूरा विश्व कॉटन के अंदर मंदी में था। बहत्तर तिहत्तर सेंट से की कॉटन अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में शानदार तेजी दिखाई, तिरासी सेंट से ऊपर का भाव देखा गया। इसके अतिरिक्त बिनोला कपास खली के भाव में भी उल्लेखनीय वृद्धि हुई, इसका पूर्वानुमान हमने सबसे पहले दिया था। तो दोस्तों, कपास हो या फिर सरसों, सोयाबीन हो या फिर जीरा, इन सभी पर हम लगातार आपको अपडेट देते हैं, लेकिन हर चीज़ निःशुल्क उपलब्ध कराना हर बार संभव नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, हमने आपको सारी विश्लेषण दिया है। यदि आप हमसे पेड सर्विसेज चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट अवश्य कीजिए, नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं। All the very best, good luck, happy trading.